सुशान सिंग राजपूत के डेथ केस में रोजाना नए मामले सामने आ रहे हैं अब मीडिया के सामने सुशान के कॉल रिकॉर्ड आये हैं जिने देखने से पता चल रहा है कि सुशान्त का घर चोड़ने के बाद सुशान्त और रिया के बीच कोई बातचीत नहीं हुई है 8 से 14 जून के बीच सुशान्त की बहनों से उनकी कितनी बार बात हुई यह भी सामने आया राजपूत के पिता के वकील विकास सिंग अपने कई इंटर्व्यूज में कह चुके हैं कि सुशान के घर से जाने के बाद रिया ने उनको ब्लॉक कर दिया था अब टाइम्स नाओ की एक रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि रिया और सुशान के बीच 8 से 14 जून के बीच कोई बातचीत नहीं हुई ना रिया का फोन आया ना ही सुशान की तरफ से उनको फोन गया ना ही कोई मेसेज है ये बात काफी हैरान करने वाली है क्योंकि पुराने मंस में रिया और सुशान के बीच काफी कॉल्स है जनवरी में एक दिन में रिया ने उन्हें 19 तक कॉल्स कर दिये थे रिया के जाने के बाद 8 से 14 जून के बीच के कॉल रिकॉर्ड में कहीं चौकाने वाले बाते देखी गई है सुशान्त की बहन रानी की तरफ से सुशान्त को सिर्फ एक फोन किया गया है वही सुशान्त की बहन रानी को एक बार फोन किया है टैलेंट मैनेजर ने सुशांत को पांच बार फोन किया है रिया ने सुशांत को फोन नहीं किया वहीं सुशांत ने बहन मीतू को एक बार फोन किया था SPN 9 Newsroom से शालिनी जहा के रिपॉर्ट